हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? चलिए दोस्तों, आज हम गिनती करना सीखेंगे, लेकिन इस बार हम गिनती 10 के समूह में करेंगे। ये देखिए, यह तो गुलाब है। क्या आप बता सकते हैं कि यह कितने गुलाब हैं? हम्म, यह तो बस एक ही गुलाब है। और अगर अब एक और गुलाब आ जाए तब कितने हो गए? ये एक और दो। एक और गुलाब आने पर एक, दो, तीन। और अब एक, दो, तीन, चार। और ये चार के बाद पांच। अब हो गए ये छह गुलाब। और अब सात, आठ, नौ और आखिर में कितने होंगे? हाँ, ये हुए पूरे दस गुलाब। चलो इन गुलाबों को हम एक फ्रेम पे रख लेते हैं। इस तरह से हमारे पास कितने गुलाब हैं? दस गुलाब हैं। और अगर अब हम इसी तरह का फ्रेम लें जिसमें कुल दस ही संख्या बन सके, जैसे हमने ये कंचे लिए और ये कितने हैं? दस ही हैं, तो दस गुलाब, दस कंचे, दस और दस बीस। और अब हमने ले लिया यहाँ पर सेब, तो दस गुलाब, दस कंचे और ये दस सेब, तो मिलकर कितने होंगे? तीस। दस, बीस, तीस। अब हमारे पास है टॉफियां। कितनी चॉकलेट्स? पूरी दस। तो दस, बीस, तीस, चालीस। और अब है पेंसिल दस। तो बताओ अब कुल मिलाकर कितनी चीजें हो गई? बिल्कुल ठीक, अब हुए कुल पचास। और अगर दस शार्पनर और मिला ले तब पचास और दस साठ। और अब ये है लट्टू, ये कितने हैं? ये भी दस, तो हो गए सत्तर। अच्छा अब बताओ, अगर हमने ये टॉफियां मिलाई, यह टॉफियां भी कुल दस हैं, तब सत्तर और दस अस्सी। और फिर है ये दस बल्ब, तो अस्सी और ये नब्बे हुए।
और अब है ये दस आम तो नब्बे पूरे सौ। इस तरह हमारे पास कुल मिलाकर सौ वस्तुएँ या सौ चीज़ें हैं। चलिए अब कुछ और गिनते हैं। यहाँ पर है एक बंडल और इस एक बंडल में है कुल दस तीलियाँ। कितनी तीलियाँ? कुल मिलाकर दस तीलियाँ हैं। और अब इसी तरह का अगर एक और बंडल हो, तब कुल कितनी तीलियाँ हो गई? दस, बीस। एक और बंडल मिलाने पर दस, बीस, तीस। एक और बंडल दस, बीस, तीस, चालीस। अब आप बताओ, अगली संख्या क्या होगी? हमारे पास पाँच बंडल हैं तो दस, बीस, तीस, चालीस, पूरे पचास। और अब हुए साठ। एक बंडल और आने पर सत्तर। फिर एक बंडल और तो अस्सी और अब नब्बे और अब पूरे सौ। तो हमारे पास है कुल सौ तीलियाँ। चलो अब इस चार्ट में हम दस के समूह में गिनती करना सीखते हैं। आप ध्यान से देखिए, सबसे पहले चार्ट में दस कहाँ है? ये रहा। और अब इससे दस कदम आगे चलते हैं तो मिल जाएगा बीस, यानी दस, और फिर दस कदम आगे चलने पर मिलेगा बीस। अब आप बताओ, दस, बीस तो अगले दस कदम पर होगा तीस, यानी बीस और दस, तीस। फिर अगले दस कदम पर होगा चालीस तो तीस और दस कदम बाद आया चालीस। अब अगले दस कदम पर बताओ, चालीस, पचास, बिल्कुल सही। और अगले दस कदम पर पचास, साठ। अब हम पहुँचेंगे सत्तर पर, तो पचास, साठ, सत्तर। फिर आया सत्तर के बाद अस्सी, और फिर दस कदम बाद नब्बे। अब क्या आप सोचकर बता सकते हो दस कदम बाद क्या आने वाला है? जी हाँ, नब्बे और फिर दस कदम बाद पूरे सौ। तो हमने दस के समूह में कैसे गिना? सबसे पहले दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे और ये हुए पूरे सौ। दोस्तों, अब आपकी बारी है। आप भी इस तरह दस के समूह में चीजों को जरूर गिने।